ऑलराइट, तो मार्केटिंग हमारा चैप्टर है जो मुझे आज से शुरू करना है। तो सबसे पहले किसी भी चैप्टर को स्टार्ट करेंगे तो हम उस चैप्टर का सिलेबस नोट डाउन करेंगे कि हमें पढ़ना क्या-क्या है। तो हेडिंग डालेंगे आप सभी लोग मार्केटिंग, जो भी आप नोटबुक लेकर आए हैं। मार्केटिंग की दो यूनिट है, एक मार्केटिंग है, दूसरा मार्केटिंग मिक्स है। पहले अपन मार्केटिंग पढ़ने जा रहे हैं। बिल्कुल है अविरल, ठीक। लिखेंगे भैया आप सभी लोग topics to be covered, topics to be covered. ये टॉपिक्स टू बी कवर्ड इसलिए लिखवाते हैं ताकि आपको कोई भी रिड्यूस सिलेबस कहीं पे भी कुछ भी कंसल्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। सबसे पहला टॉपिक जो हमें पढ़ना है वो है meaning and types of market, meaning and types of market, meaning and types of market. फिर पढ़ना है meaning and features of marketing, meaning and features of marketing. Market अलग चीज है, मार्केटिंग अलग चीज है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए आपको। Meaning and features of marketing. फिर आपको पढ़ने हैं मार्केटिंग कॉन्सेप्ट्स, मार्केटिंग कॉन्सेप्ट्स ये बहुत थ्योरेटिकल पोर्शन है और ये सबसे बोरिंग भी है। मार्केटिंग कॉन्सेप्ट्स, मार्केटिंग कॉन्सेप्ट्स, इसके अंदर क्या-क्या पढ़ना है बेटा? मार्केटिंग कॉन्सेप्ट के अंदर पढ़ना है आपको मीनिंग। इसके अंदर अच्छा एक बात याद रखेंगे, मार्केटिंग कॉन्सेप्ट्स में दोनों चीजें आएँगी, traditional versus modern, traditional versus modern. बहुत सारे स्कूल में ये पोर्शन स्किप करा दिया जाता है, स्किप नहीं करना है। Traditional versus modern, traditional versus modern. इसके अंदर पढ़ना है meaning and features of traditional. Traditional के अंदर आपको पढ़ना है मीनिंग और features, meaning and features, meaning and features, ये पढ़ना है बच्चा ट्रेडिशनल के अंदर।
और मॉडर्न के अंदर भी आपको मीनिंग और फीचर्स ही पढ़ने हैं, मीनिंग एंड फीचर्स ट्रेडिशनल के, और मीनिंग और फीचर्स मॉडर्न मार्केटिंग कॉन्सेप्ट्स के पढ़ने हैं आपको। लिख लिया? कितने टॉपिक्स लिखे अभी तक? तीन। चौथे टॉपिक पर आते हैं। चौथा टॉपिक आपको पढ़ना है comparison between marketing and selling. तो मतलब मैं यहां पे लिख रहा हूं marketing versus selling, marketing versus selling, ये चौथा टॉपिक है, marketing versus selling, marketing versus selling. फिर अगला topic objectives of marketing, objectives of marketing. फिर पढ़ना है बेटा इंपॉर्टेंस ऑफ मार्केटिंग। बच्चे गलती करते हैं पेपर के अंदर, ऑब्जेक्टिव्स में इंपॉर्टेंस लिखाएंगे, इंपॉर्टेंस में ऑब्जेक्टिव्स लिखाएंगे, ऐसा नहीं करना है आपको। लिखा? फिर अगले टॉपिक पर आएंगे functions of marketing, seventh functions of marketing, functions of marketing. सबसे बड़ा टॉपिक फंक्शंस ऑफ मार्केटिंग है इस पूरे चैप्टर के अंदर। इसके अंदर आपको दो चीजें पढ़नी है, फंक्शंस ऑफ मार्केटिंग के अंदर दो चीजें पढ़नी है बेटा, मीनिंग पढ़ना है हर फंक्शन का और फीचर्स पढ़ने हैं हर फंक्शन के, हर फंक्शन का मीनिंग, हर फंक्शन का फीचर्स। इतना खत्म करने के बाद मार्केटिंग के चैप्टर को आप खत्म कर पा रहे होंगे, ठीक है? लिख लिया, डन। चलो भाई अब आगे बढ़ते हैं। इसके आगे आप लिखेंगे सभी बच्चे लोग most important question, most important question, Most important question. किसी भी चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि इस चैप्टर से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है जो पेपर में आएगा ही आएगा, चांसेस सबसे पहले उसी के। पहला क्वेश्चन लिखिए, मार्केटिंग वर्सेस सेलिंग का डिफरेंस। मार्केटिंग वर्सेस सेलिंग का डिफरेंस, बहुत ज्यादा चांसेस हैं इस क्वेश्चन के आने के आपके पेपर में। हाँ बिल्कुल रिकॉर्डिंग मिलेगा। मार्केटिंग वर्सेस सेलिंग। और दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है फंक्शंस ऑफ मार्केटिंग। अब ये बहुत बड़ा टॉपिक है, इसको ध्यान देके पढ़ना है। मतलब इस चैप्टर में अगर मुझे रिवीजन कर रहा हो, अगले दिन मेरा पेपर हो, तो मुझे सबसे पहले क्या रिवाइज करना है इस चैप्टर के अंदर? सबसे पहले इंपॉर्टेंट है हमारे लिए मार्केटिंग वर्सेस सेलिंग का डिफरेंस। और दूसरा टॉपिक जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है फंक्शंस ऑफ मार्केटिंग। अगर आपके स्कूल में इस सब्जेक्ट का पेपर हुआ है तो मुझे बताओ ये क्वेश्चन आए हैं कि नहीं आए हैं? अगर आपके स्कूल में हुआ है, प्री बोर्ड हुआ होगा, प्री बोर्ड में मार्केटिंग के क्या, अगर मार्केटिंग के चैप्टर से क्वेश्चन देखें तो इन दोनों में से कोई क्वेश्चन आया था? बताओ भाई। बहुत बढ़िया, all right Rajat, all right sir Anvya, very good, okay super. Half yearly में आया था, बोर्ड्स में भी आएगा। तो आपको चैप्टर पता चल गया क्या क्या करना है। चल भाई शुरू करने जा रहे हैं हम लोग। अब जितना टॉपिक लिखवाऊँगा केवल उतना ही किताब में लिखना। देख लो भाई, जब हम Commerce के बारे में बात करेंगे तो Commerce थियोरेटिकल है, बोरिंग लगेगा आपको। इस बोरिंग से अगर अप्रैल होता तो मैं तुमसे थोड़ी अच्छी बातें करता, लेकिन अभी मुझे को वेल इन टाइम टॉपिक खत्म करते करते चलना है, ठीक है। तो इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखेंगे कि थोड़ा सा स्पीड अप होके हमको पढ़ाई करनी है। जहाँ जरूरी पड़ेगा आपको सेल्फ क्रिएटेड नोट्स की हेल्प पड़ रही होगी, वो मैं क्लास के अंदर लिखवाऊँगा। बिसाइड that मैं सारे नोट्स आपको हर एक चैप्टर के नोट्स क्या चैप्टर वाइज क्वेश्चंस भी देते चले जाऊँगा, जिसका आंसर भी आपको रहेगा आपके पास, ठीक है। चल भाई शुरू करने जा रहे हैं और सबसे पहले पढ़ते हैं मार्केट, और मैं वो डेफिनेशन लिखवाऊँगा जो सबसे कम शब्दों में सबसे ज्यादा नंबर दे दे, ठीक है भाई। तुम लोग भी ढूंढते हो। शुरू करते हैं भाई आज का चैप्टर, और प्रोबेबली आज पांच बज के बीस मिनट पे हमारी क्लास शुरू हो रही है। बीस मिनट हम लोग को आज इसलिए लग गए हैं क्योंकि आज पहला दिन है, ठीक है। तो पहले दिन थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगता है। चलो भाई लिखते हैं, सभी लिखते हैं मीनिंग, मार्केट की मीनिंग। सबसे पहले लिखते हैं मार्केट की मीनिंग, फटाफट से लिखते हैं, साथ साथ लिखेंगे। Set of, set of all actual and potential buyers, set of all actual and potential, actual and potential buyers of a product.
Set of all actual and potential buyers of a product. ये मार्केट की डेफिनेशन है। लिख लिया सबने? लिखा, लिख लिया, डन। अब देखो एक बात समझते हैं, अगर मान ले, अगर मान ले, मान ले, मान ले कि मेरे को ना एक प्रोडक्ट लॉन्च करना है मार्केट में, let's say मुझे लॉन्च करना है टॉयज, मुझे टॉयज लॉन्च करने हैं मार्केट के अंदर, ठीक है। तो मैं कैसे पता लगाऊँगा कि इसकी कितनी मार्केट है? किसी भी प्रोडक्ट को लॉन्च करने से पहले कंपनी उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट की मार्केट के बारे में पता करता है कि वहाँ पर हमारे प्रोडक्ट की कितनी डिमांड हो सकती है और हमें कितने यूनिट्स बनाने चाहिए, है कि नहीं है भाई? बात समझ में आई? अब देखो, अगर मैं मान लेते हैं मेरी कंपनी है ओबीजेड कंपनी, ओबीजेड कंपनी ये सोच रही कि मैं टॉयज बनाना शुरू कर दूँ और मेरा एरिया होगा let's say, मेरा एरिया होगा let's say UP, मैं उत्तर प्रदेश में टॉयज की सबसे बड़ी कंपनी बनाना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मैं सर्वे करूँगा, मैं पता लगाऊँगा कि भाई जीरो से छह महीने वाले कितने बच्चे हैं, छह महीने से दो साल वाले कितने बच्चे हैं, दो से चार साल वाले कितने बच्चे हैं, चार से छह साल और छह से दस साल, दस से चौदह और फोर्टीन इयर्स प्लस। अब भाई एक्चुअल में देखें तो टॉयज तो हम लोग के लिए भी आते हैं, मतलब अब तो हम लोग के लिए नहीं आते। थोड़े दिन पहले अगर तुम लोग आज की डेट में सत्रह अठारह साल के हो रहोगे तो तुम्हारे लिए आता नहीं है। अरे क्या पी एस फोर है तो वो भी टॉय, ड्रोन्स चला रहे हैं बच्चे आज की डेट में, ठीक है ना, थोड़ा नए जमाने के बच्चे आ गए तो। लेकिन टॉय तो उस बच्चे के लिए भी है जो एकदम तुरंत तुरंत पैदा होता है, झुंझुना हिला रहा होता है ऐसे ऐसे करके, उसके लिए भी तो टॉय है। तो हमें यह पता लगाना पड़ेगा कि किस प्रोडक्ट की कितनी मार्केट है। तो मैंने ये पता लगाया जीरो से छह महीने वाले यूपी में कितने बच्चे हैं, ठीक है, छह से बारह में कितने बच्चे, तो मैंने पता लगाया कितने एक्चुअल और कितने पोटेंशियल बायर हैं। मैंने बोला आज की डेट में यूपी के अंदर दस लाख, अ, जो बच्चे हैं वो जीरो से छह महीने तक हैं और पाँच लाख बच्चे अगले दो महीनों में आने वाले हैं। एक्चुअल जो आज की डेट में है, पोटेंशियल जो दो चार महीने बाद बाहर आ जाएँगे, ठीक है ना, दो चार महीने बाद आ जाएँगे, वो भी आपके पोटेंशियल बायर्स हो जाएँगे। तो मार्केट की डेफिनेशन क्या है? Set of all actual and potential buyers of a product. कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, समझ में आ जाएगी। अभी किसी बच्चे को कोई दिक्कत कि मार्केट की डेफिनेशन क्या है, मैंने जल्दी जल्दी पढ़ा दिया हो तो बताओ, क्लियर है? Put a thumbs up everybody.
Very good Rajat. थोड़ा कम्युनिकेशन फास्ट करना पड़ेगा। ऑल 97 98 किड्स जो क्लास देख रहे हैं इस समय पर, बहुत सारा बच्चा कॉल कर रहा है, मैं नहीं उठा पाऊंगा, क्लास में हूं। क्या बात है, बहुत बढ़िया राजेश, बहुत बढ़िया शिवांगी, सुपर्ब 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 सुपर्ब, क्या बात है। अब देखो, तुरंत देखो, जहां पर तुमने टिक लगाया था, कंटेंट लिखे थे ना कि meaning and types of market, तो मीनिंग क्लियर हो गया। मीनिंग पर जाओ, टिक लगा लो कि मीनिंग क्लियर हो गया। जाओ फटाफट से कि मीनिंग ऑफ मार्केट मुझे आ गई है। Set of all actual and potential buyers of product is known as market, simple. ठीक है, लगाओ फटाफट से टिक। किसी भी you know, जैसे बोलते हैं ना, किसी भी साइंटिस्ट, किसी ने भी, जिसने भी पोएम, जिसने भी डेफिनेशन का नाम लिखा है, कोई भी ऐसा बंदा, उसका नाम लिखने की कोई भी जरूरत हमको नहीं है कि ये डेफिनेशन फिलिप कॉटलर ने दी थी, Shubham Jagdish ने दी थी, उससे मतलब नहीं है, नाम लिखने की बात नहीं है। सिंपल डेफिनेशन लिख के आने, नाम का नंबर नहीं मिलेंगे। ठीक है, क्लियर। अब अगला टॉपिक है हमारा टाइप्स ऑफ मार्केट। अगला टॉपिक है हमारा टाइप्स ऑफ मार्केट। आओ आगे देखते हैं टाइप्स ऑफ मार्केट। भाई देखो, अभी तक सिचुएशन क्या है ना, हमने थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ाई कर रखी है। अभी मेरे पास दो महीने हैं एम्पल, इसी दो महीने में सारा सिलेबस कंप्लीट करा दूंगा मैं। धीरे धीरे करेंगे, साथ में अपना आप प्लीज नए रजिस्टर में वीडियो बना बना के परेशान है, नए रजिस्टर में नोट करना शुरू करें, because पुराने रजिस्टर में खो जाएगा फिर, और वो रजिस्टर पता नहीं कहां चला जाएगा। फिर एक दिन पहले ढूंढोगे कि सर बोल रहे थे नया रजिस्टर ले लो, लेकिन हम बदतमीज थे, नहीं लिया हमने। चलो भाई, अब हमें करना है टाइप्स ऑफ मार्केट। हाँ, स्कूल में बोलते हैं मार्क्स के लिखना, मैं भी स्कूल में दस साल पढ़ाया हूं बच्चा, तो तुमको सही बताऊंगा, गलत सलाह नहीं दूंगा मुकेश मेरे भाई। टाइप्स ऑफ मार्केट में आते हैं तो देखो, हमेशा ना अलग-अलग तरह की मार्केट है। पहला है on the basis of, on the basis of geographical area, on the basis of geographic, geographical area, मतलब एरिया के बेसिस पर। जियोग्राफिकल एरिया समझते हैं आप, ग्लोब के बेसिस पर, जगह के बेसिस पर किस तरह की मार्केट होती है। सबसे पहली होती है एक लोकल मार्केट, एक है लोकल मार्केट, ये तुमको याद रहेगा आखिरी तक, लोकल मार्केट। उसके बाद है रीजनल मार्केट, अभी सब समझा रहा हूं तुमको। लोकल मार्केट, रीजनल मार्केट, मेरे साथ साथ लिख लो मेरे भाई। Local market, regional market, national and international, national and international.
National and international. अब इसके अंदर का तुम्हें याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसके अंदर का जो मैं बोलने जा रहा हूं ना लिखना है, बस तुम्हें समझ लेना है, तुम्हें अपने वर्ड्स में लिख सकते हो, ठीक है। Let's say अगर मैं ये बोलूं कि मैं रहता हूं यूपी में, मैं रहता हूं यूपी में और यूपी के अंदर लखनऊ के अंदर ट्यूसडे को एक मार्केट लगती है, it's a local market, जो एक लोकल टाउन में लगती हो, बृहस्पति बाजार, बुद्ध बाजार, ऐसा सुना होगा तुम लोगों के शहर में मोस्ट प्रोबेबली हो रहा होगा। एक विलेज में, एक टाउन में, एक सिटी में कोई एक लोकल मार्केट लगती है तो उसको हम लोग बोलते हैं लोकल मार्केट, ठीक है। बात समझ में आ गई? किसी बच्चे को इसमें दिक्कत तो नहीं है लोकल मार्केट क्या होता है? दूसरा है हमारा रीजनल मार्केट, जैसे कि, अ, let's say किसी एक रीजन, किसी एक स्टेट के बेसिस पर हो। जैसे मैं बोलूं कि अगर मुझे, अ, इंडिया के अंदर इलेक्ट्रॉनिक्स लेने हो तो मुझे जाना चाहिए दिल्ली के अंदर, बात समझ रहे हो, क्योंकि दिल्ली का सदर बाजार इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट के लिए फेमस है, तो वो एग्जांपल होगा रीजनल मार्केट। पैन कंट्री में रीजन के बेसिस पर मार्केट डिवाइड की गई है। जैसे मैं अगर मैं बोलूं कि इंडिया के अंदर सबसे अच्छा वुलन कहां मिलेगा तो वो मिलेगा लुधियाना में, ठीक है ना। तो वो क्या हो गया आपका, एक रीजनल मार्केट हो गई। स्टेट के बेसिस पर मार्केट का क्लासिफिकेशन, रीजनल मार्केट। हाँ वैष्णवी बिल्कुल सही सोच रही हो तुम। हाँ कोलकाता में भी होता है यार, कोलकाता में मैं बहुत लोकल शॉप से कपड़े पहन के आज तक वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है ना रोहन। आगे बात करते हैं, उसके बाद है नेशनल मार्केट। नेशनल का मतलब क्या है, कंट्री के बेसिस पर डिवीजन हो रहा है इंडिया। जैसे मैं आप पूरे वर्ल्ड में पूछूं आपसे कि सबसे ज्यादा सेमीकंडक्टर कहां मिलते हैं, तो कंट्री का क्या नाम है, ताइवान। वर्ल्ड में सबसे ज्यादा सेमीकंडक्टर बनाए जाते हैं ताइवान में। तो डिपेंडिंग अपॉन कंट्री मार्केट में डिवाइड कर दिया गया। और मैं बोलूं सबसे अच्छा एग्रीकल्चर प्रोड्यूस कहां मिलता है, सबसे अच्छे मैंगोज कहां मिलते हैं, तो इंडिया का जवाब आने वाला है। क्लियर है? हाँ लेदर के लिए जैसे कानपुर, बिल्कुल सही है वंश। ऑल राइट, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद है हमारे पास इंटरनेशनल मार्केट। इंटरनेशनल मार्केट का मतलब क्या है, जो पूरे वर्ल्ड में किसी एक चीज के लिए फेमस हो। जैसे यूरोपियन मार्केट है, वो पूरे वर्ल्ड में फेमस है, यूरोपियन मार्केट, ठीक है। तो इंटरनेशनल बाउंड्री सेट करते हुए पता चलेगा कि पूरे वर्ल्ड में ये चीजें मिल रही हैं अलग-अलग जगहों पर, तो उसे बोलते हैं इंटरनेशनल मार्केट। कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। जहां पे बायर्स और सेलर्स डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज से आएंगे उसे बोलते हैं इंटरनेशनल मार्केट, ठीक। हाँ एक बच्चा बोला कट्टा इन मिर्जापुर, हाँ भाई ठीक है, हाँ ऐसी बातें करा लो तुमसे। मिर्जापुर में कालीन भी तो होती है और हर कालीन भैया ही नहीं होते हैं, समझे ना रजत, बदतमीज कहेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। On the basis of volume of business, अगला on the basis of, on the basis of, on the basis of volume of business, on the basis of volume of business.
अच्छा, वॉल्यूम ऑफ बिजनेस का मतलब क्या है? वॉल्यूम ऑफ बिजनेस का मतलब क्या है मेरे भाई? कितना ज्यादा क्वांटिटी में हम सामान कर रहे हैं, कितना बड़ा बिजनेस है हमारा, उसको बोलते हैं वॉल्यूम ऑफ बिजनेस। इसमें सबसे आसान है, हर सिटी में है ये wholesale market. W M is wholesale market. मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, आप भी शॉर्ट में लिख सकते हो क्योंकि आपके ही नोट्स है, कोई नहीं देखने वाला, स्कूल की टीचर चेक नहीं कर रही इसको। और दूसरा है हमारा रिटेल मार्केट, ठीक है ना। होलसेल सब लोग समझते हैं, रिटेल सब लोग समझते हैं, होलसेल मार्केट और रिटेल मार्केट। जैसे लखनऊ में मैं बोलूं तो लखनऊ में एक एरिया है अय्यागंज, जहां पर पूरी होलसेल मार्केट है, और रिटेल मार्केट मतलब आपके घर के बगल वाली भैया की दुकान, मोनू भैया की दुकान से सामान ले आओ, वही मोनू भैया आपके रिटेल मार्केट है। और जो एक, एक पर्टिकुलर, अ, एरिया में जहां पर होलसेल में सामान मिलता है वो होलसेल मार्केट है, ठीक है। अच्छा, कोई अगर बच्चा बोलो सर आप ये सही से समझा नहीं रहे हैं, होलसेल मार्केट को और एग्जांपल देकर समझाइए, तो अगले साल वापस से 2023 में नया बैच शुरू हो रहा है, वहां पर बत-, बताएंगे। अभी उतना पढ़ लो, उतना बोर्ड के लिए जरूरी है। अच्छा, यहां से क्या आपसे थ्योरेटिकल क्वेश्चन पूछा जाएगा? कभी नहीं। यहां से बनाया जाएगा केस स्टडी। यहां से या तो एमसीक्यू बनेंगे या तो केस स्टडी बनेंगे कि आपको एक केस दे दिया गया है और उसमें बताया गया है कि इस तरह के प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं, तो बताओ किस तरह की मार्केट है। या आपसे पूछ लिया गया on the basis of volume of business market is classified into as wholesaler, retailer, comma local, regional, comma regional, national, comma national, international. इस तरह करके आपको कई सारे ऑप्शन दे दिए जाएंगे, तब आपको बताना पड़ेगा on the basis of volume of business केवल दो ही मार्केट होती थी, होलसेल और रिटेल। इसलिए इसकी थ्योरी उतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। बात समझ में आ रही है? चल भाई आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और अगला लिखते हैं on the basis of subject of exchange. On the basis of subject of exchange, on the basis of subject of exchange. मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको Commerce की क्लासेस के बीच में ही सारे के सारे टॉपिक्स यहीं पर याद भी हो जाएं आधे से ज्यादा, और स्लो चलेंगे, कोई ज्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। फरवरी 13, 14, 15, 16 को पेपर है हमारा, 16 फरवरी हमारा पेपर है। और लेकिन ये याद रखना, आज के बाद चैप्टर पढ़ने के बाद ये रिवीजन नहीं मिल रहा होगा आपको, तो ऐसे चैप्टर पढ़ें कि कल बोर्ड का एग्जामिनेशन है, इस चैप्टर को आज पढ़ रहे हैं तो आज ही खत्म कर दें, उस तरह से प्रिपेयर करें ऐसे बोर्ड के लिए प्रिपेयर करते हैं, ठीक है। मैं सब बताऊंगा मौतशी गुप्ता, क्योंकि मार्केटिंग और मार्केटिंग मिक्स मिलाकर एक यूनिट है, इसलिए आप अलग-अलग नंबर नहीं बता सकते हैं, ठीक है मुकेश। चल भाई आगे बढ़ते हैं। उसके बाद क्या बताया मैंने, on the base of subject of exchange, यहां पर होती है पहली commodity market, commodity market, commodity market. दूसरा लिखो commodity market, capital market, capital market, कैपिटल मार्केट। और तीसरा लिखेंगे हम सभी लोग money market, money market, money market. मतलब सब्जेक्ट ऑफ एक्सचेंज में है क्या? शेयर मार्केट वाली सी-, सारी चीजें सब्जेक्ट ऑफ एक्सचेंज के अंदर आ रही हैं, कमोडिटी मार्केट, कैपिटल मार्केट और मनी मार्केट। अब कमोडिटी में कोई एक पर्टिकुलर चीज खरीदी जाती होगी, जैसे कॉटन की ट्रेड हो रही है, जैसे सिल्क की ट्रेड हो रही है, जैसे लेट्स से कैश्यू की ट्रेड हो रही है, किसी एक प्रोडक्ट के बीच में अगर हम लोग सेल परचेस करेंगे तो उसे बोलते हैं कमोडिटी मार्केट, ठीक है। दूसरा है कैपिटल मार्केट, तो तुमको स्टॉक एक्सचेंज इसका सबसे अच्छा एग्जांपल है, जहाँ पर शेयर्स को ट्रेड किया जाता है। फिर आते हैं मनी मार्केट। मनी मार्केट मतलब बैंकिंग इंस्ट्रूमेंट्स को जहाँ पर ट्रेड किया जाता है उसे बोलते हैं मनी मार्केट। क्या बात समझ में आ रही है? अगर शेयर से संबंधित चीजें हैं तो किस मार्केट में ट्रेड की जाएँगी? कैपिटल मार्केट में। अगर इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ बैंक्स हैं, उनसे रिलेटेड चीजें अगर ट्रेड की जाएँगी तो कहाँ पे ट्रेड की जाएँगी? Money market. On the basis of product अगर कहीं ट्रेड किया जाएगा तो वो कहाँ होगा? कैपिटल मार्केट में। कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है? बात समझ में आ रही है? हाँ, मनी मार्केट मतलब इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ बैंक्स। अच्छा, मैंने क्या कुछ और बोल दिया क्या? अच्छा ठीक, कमोडिटी मार्केट था लास्ट वाला भाई, ठीक। अब अच्छा देखो, अब मैं अगर तुमको थोड़ा सा रियलिस्टिक होके बताऊँ तो अगर मैं बोल रहा हूँ अगर मुझे कॉटन की खरीद परचेज चाहिए तो ऐसा नहीं है कि कॉटन एक्चुअल में मार्केट में बाय करने चले जा रहे हैं, कॉटन के रेट की ट्रेडिंग होती है। बात समझ में आ रही है? जैसे कि लेट्स से मैंने, अ, अगर मैं बोलूं कि मुझे प्याज में होर्डिंग करनी है, प्याज होते हैं ना, ऑनियंस में होर्डिंग करनी है, ऐसा नहीं मार्केट में सारी ऑनियन खरीद के ले आऊँगा, ऑनियन की प्राइस की होर्डिंग करता हूँ, इसकी भी ट्रेडिंग जो होती है ना स्टॉक एक्सचेंज जैसी ही होती है, इसको कमोडिटी मार्केट बोलते हैं, याद रखना मेरी बात, ठीक है। तो जैसे आपके जो, अ, पल्सेस होती हैं, आपके जो, अ, मसाले हैं, उस सबकी ट्रेडिंग, हर एक प्रोडक्ट की कमोडिटी ट्रेडिंग भी होती है आज की डेट में ऑनलाइन। आगे चल के इसी के ऊपर पढ़ाई करने वाले और बहुत दबा के पैसा है इस फील्ड में, लेकिन, अ, पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। बात समझ में आ गया? कमोडिटी मार्केट मतलब exchange of a particular product, उसके बारे में बात करेंगे, ठीक। खैर आगे बढ़ते हैं, हम्म, चलो भाई बढ़ते हैं। On the basis of position of buyers and sellers, on the basis of position of buyers and sellers, on the basis of, on the basis of position of buyers and sellers, on the basis of position of buyers and sellers. Capital मतलब स्टॉक एक्सचेंज, मत्स्य गुप्ता, ठीक है। On the basis of position of buyers and sellers, इसके बेसिस पर तीन मार्केट होती हैं, primary market, secondary market and tertiary market. Primary, secondary, tertiary को टर्मिनल भी बोलते हैं, टर्मिनल मार्केट। प्राइमरी मार्केट लिख लो, सेकेंडरी मार्केट और टर्मिनल मार्केट।
अच्छा, होता क्या है प्राइमरी मार्केट का मतलब क्या है? प्राइमरी, अब भ-, भव्य घोष थोड़ी देर रुक जाओ फिर मैं रिपीट करूंगा। प्राइमरी मार्केट मतलब क्या? Producer will sell to wholesaler, producer will sell to wholesaler, ये primary. Secondary market, wholesaler will sell to retailer, और टर्मिनल मतलब retailer will sell to customer, consumer. कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। On the basis of position of buyers and seller समझ में आ रही है? कभी भूलोगे तो नहीं? ऐसा आएगा तो लिख लेके आ जाओगे ना 100%। मैं पूरा टॉपिक पढ़ाने के बाद रिवाइज भी करूंगा साग्निक, तो अभी पढ़ते चलो बेटा, आगे बढ़ते हैं। लिखने का टाइम भी दे रहे हैं और इससे स्लो नहीं पढ़ा सकते हैं बेटा। अगले पर आते हैं और लिखते हैं on the basis of nature of transactions, on the basis of, on the basis of natures of transaction, nature of transactions, on the basis of nature of transactions, on the basis of nature of transaction. Terminal का मतलब retailer will sell it to consumer. ठीक है, जिन बच्चों को भी कुछ भी मिस आउट हो रहा है आपको ये वीडियो रिकॉर्डेड मिल जाएगा, आप दोबारा से देख सकते हैं, तो इसलिए थोड़ा कोशिश करें कि साथ-साथ चले। नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन दो तरह के होते हैं, एक होता है स्पॉट मार्केट जहां पर तुरंत लेन देन हो जाती है, एक होता है फ्यूचर मार्केट। स्पॉट मतलब एक्सचेंज तुरंत हो गया, पैसे दिए सामान खरीद लिया। फ्यूचर मतलब क्या होता है, आज पैसे देके ब्लॉक कर लिया रेट और फ्यूचर में डिलीवरी ले ली। होता नहीं कई बार कि आज मान लेते हैं ज्वेलरी खरीदने गए और मैंने ज्वेलर्स को let's say 1 kilo सोने का एडवांस दे दिया, ऐसा है नहीं लेकिन बता रहा हूं आपको, ठीक है ना। ज्वेलर की दुकान पे गए, मैंने कहा मुझे 1 किलो सोना चाहिए और मैंने 50,000 रुपए दे दिए उसको 1 किलो सोने के, ठीक है ना। और मैं बोला आज के रेट में 2 साल बाद ले लूंगा या 3 दिन बाद ले लूंगा, 4 दिन बाद ले लूंगा, उससे बोलते हैं फ्यूचर मार्केट। स्पॉट मतलब तुरंत ट्रांजैक्शन हो जाना, फ्यूचर मतलब एक फ्यूचर की डेट फिक्स होगी उसके ऊपर ट्रांजैक्शन होगा। Done, clear? और लास्ट आ रहे हैं ऑन द बेसिस ऑफ, हाँ रफेल डील, बिल्कुल ठीक एग्जांपल है ईशान, क्या बात है। On the basis of nature of goods, on the basis of, on the basis of nature of goods, on the basis of nature of goods. दो तरह के गुड्स बनाते हैं। एक गुड्स हम बनाते हैं कंज्यूमर्स के लिए, कंज्यूमर गुड्स, टूथपेस्ट, तेल, कंघा, बुरुश, साबुन, ऐसा चीज जो हम सब घर में कंज्यूम करते हैं, कंज्यूमर गुड्स हैं। दूसरे होते हैं इंडस्ट्रियल गुड्स, जो तुमको कंज्यूम नहीं करने हैं, इंडस्ट्री को कंज्यूम करने हैं, इंडस्ट्रियल गुड्स।
इंडस्ट्रियल गुड्स, जिसको हम लोग प्रोड्यूसर्स, अच्छा कंज्यूमर गुड्स लिख दिया क्या मैंने, कंज्यूमर मार्केट लिखेंगे बेटा, टाइप्स ऑफ गुड्स नहीं पढ़े, कंज्यूमर मार्केट और इंडस्ट्रियल को काट के तुम लिख लो, इंडस्ट्रियल गुड्स सही है, producers market, producers market, producers market. Yes yes Tirth, it is related. अब तुम्हें इतना टॉपिक पढ़ने के बाद बहुत सारी चीजें ना इंटर रिलेटेड लग रही होंगी कि यार ये मार्केट तो उधर भी है इधर भी है। हाँ भाई, हमारे पास बहुत डिफरेंट तरह की मार्केट नहीं है, लेकिन हमने कैटेगरी बना बना के डिफरेंट डिफरेंट चीजें क्रिएट कर रखी हैं। तुम मुझे ये बताओ, मैंने अभी तक कितनी सारी मार्केट्स पढ़ी टोटल बताना? 16। हमने कितनी टाइप्स ऑफ मार्केट पढ़ी? फर्दर क्लासिफिकेशन के साथ बताओ। टाइप्स ऑफ मार्केट जब मैंने पढ़ना शुरू किया तो मैंने कितनी पढ़ी टोटल मार्केट? 16। और कैटेगरीज कितनी पढ़ी? 6। कितनी कैटेगरीज पढ़ी? 6। अब आप तुम रिवाइज कर रहे होगे ना तो 6 कैटेगरी लिखोगे तुम पहले, तो 3 4 5 6, 16 पढ़ी हैं। कॉपी बंद करेंगे सभी लोग। लास्ट पेज रफ, मैंने बताया था टाइम टेबल बताते समय कि एक रफ कॉपी आपको अपने सामने रखनी होगी। रफ कॉपी खोलिए, कोशिश करिए कि केवल ये 6 टाइप्स ऑफ मार्केट लिखें। किस बेस, मुझे 16 नहीं चाहिए। कोशिश ये करें कि कितने डिफरेंट टाइप्स ऑफ मार्केट थी, कोशिश करें कि जो लिखवाया है उसको ना देखना पड़े। देखते हैं कितने बच्चे लिख पाते हैं। केवल बेसिस लिखना है, बेसिस 6 बेसिस जो लिखवाए हैं वो लिखिए, लिखिए लिखिए, ट्राई करिए, अभी तुरंत ट्राई करेंगे। Quickly do it. 3 याद आए किसी को? 3 से ज्यादा याद आए? चलो मैं याद दिलाता हूं, मैं याद दिलाता हूं, मैं थोड़ा थोड़ा याद दिलाते हैं। सबसे पहला तो था ज्योग्राफिकल एरिया, ज्योग्राफिकल एरिया, कोई जरूरी नहीं ऑर्डर में याद आए। एक था वॉल्यूम ऑफ बिजनेस, फिर नेचर ऑफ ट्रांजैक्शंस, और उसके बाद क्या था हमारे पास, और सोचो, नेचर ऑफ गुड्स, नेचर वाले दो थे, नेचर ऑफ गुड्स, और हमारे पास दो और बच रहे हैं, क्या क्या था सोचो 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 सोचो, और क्या था, एक था एक्सचेंज वाला, वो क्या था याद ही नहीं आता। प्रॉब्लम पता क्या है, ये प्रॉब्लम है, हम टाइप्स ऑफ मार्केट जब पढ़ते हैं ना तो अंदर वाली मार्केट पढ़ने में इतना मशरूक हो जाते हैं कि हमें हेडिंग ही नहीं पता है, और हेडिंग नहीं पता होता ही तो क्लासिफिकेशन नहीं पता होता है, क्लासिफिकेशन नहीं पता होता तो यहां से एमसीक्यू और केस स्टडी दोनों तुमसे सॉल्व नहीं होगी। बात समझ में आ रही है? तो अंदर के तो पूछा ही नहीं, ठीक है ना। तो चलो भाई, अगर मैं बोलूं, एक था position of buyers and sellers, लिखा क्या, बायर्स एंड सेलर्स के बेसिस पर, ठीक है। और कौन सा बच गया अभी हमारे पास, नेचर ऑफ ट्रांजैक्शंस हो गया, नेचर ऑफ गुड्स हो गया, और उसके बाद सब्जेक्ट ऑफ एक्सचेंज, एक्सचेंज के बेसिस पर। अब आपको याद नहीं रहेंगे तो शॉर्टकट लिख लो, ज्योग्राफिकल एरिया के बेसिस पर, ज्योग्राफिकल एरिया के बेसिस पर, वॉल्यूम ऑफ बिजनेस के बेसिस पर, वॉल्यूम ऑफ बिजनेस याद रहेगा हमेशा, दो याद रखना नेचर थे, nature of transaction, nature of goods, buyers and sellers के बेसिस पर और एक्सचेंज के बेसिस पर, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं। अब याद करते हैं, ज्योग्राफिकल एरिया के बेसिस पर चार मार्केट थी, कितनी मार्केट थी, चार। कौन कौन सी, लोकल, रीजनल, नेशनल, इंटरनेशनल। कभी नहीं भूलोगे क्योंकि ज्योग्राफिकल एरिया के बेसिस पर था, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। वॉल्यूम ऑफ बिजनेस, कितने बड़े लेवल पे बिजनेस कर रहे हैं, केवल दो मार्केट थी, होलसेल, रिटेल, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, याद रहेगा, चल जाएंगी बात। उसके बाद हमें बात करनी थी, हमने लिखा नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन। ट्रांजैक्शन मतलब या तो आज होगा या तो फ्यूचर होगा, दो मार्केट थी इसके अंदर भी, स्पॉट और फ्यूचर, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं। फिर आते हैं हम लोग नेचर ऑफ गुड्स। गुड्स दो तरह के थे, कंज्यूमर मार्केट और प्रोड्यूसर्स मार्केट, तो दो यहां से भी थी। बायर्स एंड सेलर्स के बेसिस पर कितनी मार्केट थी boss, primary market, secondary market, terminal market, तीन मार्केट यहां से थी, याद आ रहा है कुछ कुछ। और एक्सचेंज के बेसिस पर कितना था, यहां पर भी तीन थी, कमोडिटी, कैपिटल और मनी। कमोडिटी मतलब किसी एक पर्टिकुलर गुड का ट्रांजैक्शन, कैपिटल मतलब स्टॉक एक्सचेंज शेयर्स का ट्रांजैक्शन, मनी मतलब इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ बैंक्स का ट्रांजैक्शन। बात समझ में आ रही है? कुछ कुछ याद आया कि किस तरह से हमें माइंड मैप बनाना है? सबको याद हो जाएगा। अभी सोलह, देखो सोलह हो गए कि नहीं, four plus two six plus two eight plus two ten thirteen sixteen.
अगर तुमको ये साइड हेडिंग रिकॉल रहती है, अंदर का कंटेंट याद रहेगा, क्योंकि ज्योग्राफिकल एरिया के बेसिस पर चार, बिजनेस के वॉल्यूम के बेसिस पर दो, होलसेल रिटेल, और नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन क्या होता है हमारे पास, केवल दो तरह का, या तो आज होगा या तो फ्यूचर में होगा, तो स्पॉट और फ्यूचर। और नेचर ऑफ गुड्स के अंदर केवल दो तरह के गुड्स होते हैं, एक तो कंज्यूमर और इंडस्ट्रियल मार्केट। फिर बायर्स एंड सेलर्स तीन तरह के बेसिस पर होता था, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्मिनल। एक्सचेंज के बेसिस पर भी तीन, कमोडिटी, कैपिटल और मनी। सबको याद हो गया, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। अच्छा, अगर हम ऐसे पढ़ रहे हैं, थोड़ा समय अगर ज्यादा भी लग जाए सिलेबस कंप्लीट कराने में, तो भाई ठंड रखना। हम बोर्ड्स के लेवल पे कंप्लीट कर रहे हैं कि Commerce वैसे भी बच्चा अलग अपने पास टाइम निकाल के नहीं पढ़ता है, उस बात को ध्यान में रख के कंप्लीट करा रहा हूं। तो चलो भाई, टाइप्स ऑफ मार्केट भी कंप्लीट है। और अब तुम्हें एक सजेशन दूं, तुम क्या करना, मैंने आपको टाइम टेबल जब बनाया था, मैंने बताया था कि ये कब रिवाइज करोगे, अगले दिन मॉर्निंग में साढ़े छह बजे के आसपास। अगर आप लोगों ने वो वीडियो देख रखा है, आप ही लोग के लिए बनाया है, नहीं देखा है तो देखो भाई, पता नहीं क्या कर रहे हो तुम, वो देखोगे। अब अगले दिन तुम्हारे पास समय आएगा, तो तुम पहले तो आंखें बंद करोगे ऐसे। भाई मैं तुमको बता रहा हूं, जितना बेस्ट तरीका Commerce के साथ हम आज से फॉलो कर सकते हैं, ये टिप्स एंड ट्रिक्स आपको हेल्प करेंगी। कोशिश करेंगे, हम सभी लोग कोशिश करेंगे कि आज की क्लास में क्या हुआ। तो सबसे पहले हम क्लास में आए थे और सबसे पहले क्लास में आते ही मैंने बोला था मार्केटिंग की हेडिंग डालो और टॉपिक्स टू बी कवर्ड पढ़ो। अगर आपको यह पता है कि किस चैप्टर में कितने टॉपिक सिलेबस में है, अंदर का कंटेंट तो आएगा ही आएगा, ठीक है। तो सबसे पहला हमने टॉपिक क्या पढ़ा था, meaning and types of market. जैसे हमने बोला meaning and types of market पढ़ा, आपने रफ कॉपी खोली, मीनिंग ऑफ मार्केट लिख दिया। क्या था meaning of market? Actual and potential buyers of a product, है क्या ना। फिर टाइप्स ऑफ मार्केट पढ़ा हमने, पता टाइप्स कितने हैं, छह, और मार्केट कितनी है, सोलह। फटाफट कैटेगराइज करके लिख दिया। इस तरह से रिकॉल करोगे, सेंट परसेंट नंबर Commerce में आएंगे और आखिरी के दिन में Commerce ही आपकी इज्जत आबरू बचा रही होगी, इसमें ही सबसे ज्यादा नंबर आएंगे आपके बोर्ड्स में। लेकिन तरीका यह है पढ़ने का, अभी तक नहीं पढ़ा है, पिछले चैप्टर नहीं आते हैं, भाड़ में जाने दो, मैं सब कुछ ऐसे प्रिपेयर करा लूंगा आपका, ठीक है। बात समझ में आ रही है? अभी दो क्लासेस है हमारी वीक में, लगेगा कि मेरा Economics का या अकाउंटेंसी का सिलेबस बढ़िया चल रहा है, मैं इसी क्लासेस संडेज में या किसी और टाइम पे चलाना शुरू कर दूंगा, because entrance की क्लासेस फरवरी में थोड़े ना हो रही है, ठीक है ना, तो जनवरी तक ही चलेंगी केवल। ठीक, बात समझ में आ रही है? खैर आगे बढ़ते हैं और अगले टॉपिक पर आते हैं। और अगला टॉपिक क्या है हमारा, meaning and features of marketing. Meaning and features of marketing, आ जाए भाई, meaning and features of marketing. चलो भाई, सबसे पहले लिखते हैं अपन मीनिंग ऑफ मार्केटिंग। मेरे साथ साथ नोट्स बना रहे हो ना सभी लोग?
अब एक बच्चा पढ़ रहा है, एक्सप्लेनेशन भी पढ़ने की जरूरत नहीं यार, समझा तो दिया। आयुष, अगर बहुत ज्यादा किताब अब रीड करने पे तुम समय लगाओगे ना तो तुम्हारे रिकॉलिंग टैक्टिक्स पुरानी हो जाएंगी। जिसमें बताऊंगा इंपॉर्टेंट है उसके अंदर पढ़ लेना, ठीक है ना बॉस। अब तुम्हें समझ में आ गया, उसको अंदर पढ़ने की जरूरत नहीं है, पढ़ लिया, आ गया समझ, स्पॉट क्या होता है, फ्यूचर क्या होता है, गो अहेड। हाँ, अगर रीड मार लोगे तो और अच्छी बात है, अगर समय मिल जाए तो तुम्हारे पास, ठीक है। कभी भी रीडिंग करना खराब नहीं होता है। लिखो, all activities, all activities that directs, all activities that directs the flow of goods and services, the flow of goods and services, all activities that directs the flow of goods and services from producers to consumers. सबसे आसान डेफिनेशन है मेरी जान, from producers to consumers, from producers to consumers. लिख लो फटाफट। All activities that directs the flow of goods from producers to consumers. मतलब ऐसी कोई भी एक्टिविटी जिससे सामान प्रोड्यूसर से सेलर के पास तक चला जाएगा वो सब मार्केटिंग के अंदर आएगा। याद रह जाएगी definition, all activities that directs the flow of goods and services from producers to consumers. कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। कोई भी एक्टिविटी, अब क्या एडवर्टाइज, अब तुम मुझे बताओ क्या एडवर्टाइजिंग मार्केटिंग है? आंसर मिलेगा यस, because advertising से भी हम क्या करते हैं, सामान प्रोड्यूसर से कंज्यूमर्स के पास पहुंचाते हैं। क्या सेल्स एक्टिविटी, क्या डिस्काउंट आना, क्या ब्रांडिंग, क्या लेबलिंग, ये सब कुछ मार्केटिंग है? आंसर मिलेगा यस। ये सारे सोर्सेस से सामान जो है वो प्रोड्यूसर से सेलर्स के पास तक जा रहा है। गॉट it? Clear है कि नहीं क्लियर? मीनिंग पढ़ लिया। अब मीनिंग के अंदर होते हैं फीचर्स, मीनिंग के अंदर ही लिखे होते हैं फीचर्स, हमें बस पहचानना है, ठीक है। और मैं आपको एक राय दूं, फीचर्स कम से कम चार पढ़ना सबके, ठीक है, क्योंकि अगर मीनिंग फीचर्स हम चार पढ़ेंगे, चार से कम नहीं पढ़ेंगे। तो मीनिंग हो गया। अब आते हैं फीचर्स के ऊपर, और मैं बताऊं अगर फीचर्स को कंबाइन कर देंगे तो मीनिंग बन जाएगा। आप आज की डेट में फीचर्स जैसे क्वेश्चन कम आने की संभावना है पेपर में। सोमिल, कौन सी क्लास चल रही है? प्लीज do not disturb, हमें पता है। ऑलराइट, जो पढ़ते हैं उस समय तुमको वो पढ़ना नहीं होता है। अभी तक बोले थे मार्केटिंग नहीं हुआ है, अभी मार्केटिंग हो रहा है तो तुम पूछ रहे हो अकाउंटेंसी का कैश फ्लो कहां गया।
दिमाग लगाओ और यहां पढ़ना शुरू करो। नहीं, माधविका चार से ज्यादा पूछने की चांसेस नहीं है, चार प्रिपेयर कर लो चलेगा। सबसे पहले, सबसे पहले पे आते हैं, नंबर वन है कस्टमर फोकस। कस्टमर फोकस्ड, अगर तुमने लिख दिया marketing is customer focused, marketing means to satisfy the needs of the customers, इसके अंदर तो सही है, इसकी तुमको अंदर याद करने की जरूरत नहीं है। साइड हेडिंग से रिलेटेड अंदर लिखकर आओगे नंबर पूरे मिलेंगे। Got it? Customer focused. Marketing होता है क्रिएटिव, मार्केटिंग इज क्रिएटिव। तीसरा multi disciplinary, multi disciplinary, multi disciplinary, multi disciplinary मतलब मार्केटिंग के अंदर बहुत सारे सब्जेक्ट्स की इंफॉर्मेशन का यूज होता है। मैथमेटिक्स हो गया, Economics हो गया, फाइनेंस हो गया, इन सब का यूज हमको, अ, मार्केटिंग के अंदर हो रहा था, इसलिए इसको मल्टी डिसिप्लिनरी बोलते हैं। परवेसिव, परवेसिव, परवेसिव का मतलब होता है डायनामिक, मतलब जो marketing strategies let's say UP में लग रही होंगी वो सेम मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज महाराष्ट्र में नहीं फॉलो होती है। So it changes with the change in the need of the people, और अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग तरह की मार्केटिंग जरूरी है। ठीक है, बात समझ में आ गया? अब क्या तुमको ये चार पॉइंट याद रह जाएंगे पेपर में? क्या होता है भाई मार्केटिंग? कस्टमर फोकस है, क्रिएटिव है, मल्टी डिसिप्लिनरी है और लास्ट परवेसिव। चार पॉइंट हमेशा याद रहेंगे। ये चार पॉइंट ही मैंने क्यों पढ़ा है? ये चार पॉइंट पूरी मार्केटिंग में तुमको कॉमन मिलने वाले, इसीलिए ये चार पॉइंट लिखवाए। एक और आपको, अ, अ, पॉइंट दे रखा है आपकी बुक में जिसका नाम है इंटीग्रेटेड प्रोसेस। इंटीग्रेटेड प्रोसेस मतलब क्या? अगर इंटीग्रेटेड मतलब कई सारे प्रोसेसेस को मिलाकर मार्केटिंग बनता है, तो अगर चाहो तो वो भी पॉइंट लिखकर आ सकते हो। बस इतना ही सा ही पढ़ना था आपको सो फार। अब जल्दी से आओ और meaning and features of marketing भी तुमने पढ़ लिया, ये मीनिंग भी पढ़ लिया और फीचर्स ऑफ मार्केटिंग भी पढ़ लिया। अच्छा, तुम्हारे दिमाग में ये आ रहा होगा बार बार पिछली स्लाइड पर जाकर ये टिक करने को क्यों बोलते हैं? टिक करने को इससे बोलते हैं क्योंकि एक सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलता है कि मैंने इस चैप्टर में दो चीजें पढ़ ली हैं, और याद रहेगा रिवाइज करते समय कि हमें कौन सी चीजें रिवाइज करनी थी, राइट? एक बच्चा पूछ रहा है भवनीत सिंह कि सर आपने बोला था कि फीचर्स का चांसेस आने के कम होते हैं, क्यों? क्योंकि पेपर जो है हमारा वो थियोरेटिकल से ज्यादा कंसेप्चुअल बन रहा है, इसलिए वो आपसे एक्सप्लेन ये वाले क्वेश्चन कम पूछेंगे, एप्लीकेशन वाले क्वेश्चन ज्यादा पूछेंगे। ठीक है, बात समझ में आ रही है?
मल्टी डिसिप्लिनरी का मतलब ये होता है श्वेता कि हमने कई सारे सब्जेक्ट्स का इंफॉर्मेशन, कई सारे सब्जेक्ट्स का, अ, निचोड़ इस पर्टिकुलर मार्केटिंग में यूज करते हैं। जैसे मैथमेटिक्स का नॉलेज आपको लगता है, आर्ट का नॉलेज लगता है, Economics का नॉलेज लगता है, इसलिए मल्टी डिसिप्लिनरी है। बात समझ में आ रही है? चलेगी बात समझ में आ गई? आगे बढ़े। चलो भाई एक टॉपिक और पढ़ना है, उस टॉपिक पे बढ़ते हैं। और अगला है हमारा मार्केटिंग कॉन्सेप्ट्स, ट्रेडिशनल और मॉडर्न, दोनों पढ़ने हैं, ट्रेडिशनल और मॉडर्न। तो अब हम पढ़ने जा रहे हैं अगला टॉपिक। अगला टॉपिक है हमारा मार्केटिंग कॉन्सेप्ट्स, और इसके अंदर पहले पढ़ने आ रहे हैं ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट। ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट पता है तुमको हर चैप्टर की मेरे पास पीपीटी बनी हुई है, लेकिन अगर मैं पीपीटी से पढ़ाऊंगा सब सो जाएंगे, और पीपीटी से पढ़ना भी नहीं चाहिए क्योंकि साथ साथ आपको नोट्स बनाने हैं और ये नोट्स आपको हेल्प कर रहे होंगे। बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल। देखो यार, आपको मेरा एक काम करना है कि आपका क्लास का जैसा भी एक्सपीरियंस है, गुड बैड एवरेज, अपने क्लासमेट्स को जरूर बताएं। भाई देखो, it's a kind of a business, मेरे के, मेरे लिए भी अच्छा है कि ज्यादा से ज्यादा बच्चों को पता चलेगा, ठीक है ना। तो मेरे लिए भी रेवेन्यू का एक प्लस पॉइंट आएगा, प्लस आपके साथ भी अच्छी बात है कि थोड़ा सा तो प्रमोट करने की जरूरत है तुम्हें भी और हमें भी, एक दूसरे को। तो कोशिश करेंगे कि अगर आपकी आज क्लास का एक्सपीरियंस अच्छा है तो please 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 आगे लोगों से जरूर शेयर करें अपने क्लासमेट से। एक बच्चा बोला Commerce का पीपीटी भेज दो, बिल्कुल नहीं भेजूंगा ईशान, यूजलेस है आपको ऐसा कॉन्सेप्ट पढ़ना, ऐसा पीपीटी पढ़ना। आप अपने आप नोट्स बनाएंगे जो क्लास में बना रहा हूं, टेक्स्ट बुक पढ़ेंगे और जो क्वेश्चंस दूंगा वो करेंगे। पीपीटी देना सही नहीं है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? जितने भी फीचर्स, जितने भी एमसीक्यू बनेंगे, मैं एक चैप्टर कंप्लीट करने के बाद तुरंत आपको दे दूंगा, तो इसलिए परेशान मत हो। चलो भाई, हम आते हैं ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट में, इसको बोलते हैं प्रोडक्शन ओरिएंटेड कॉन्सेप्ट। अगर ट्रेडिशनल को क्या बोलते हैं? प्रोडक्शन ओरिएंटेड कॉन्सेप्ट। ट्रेडिशनल बोलो या प्रोडक्शन ओरिएंटेड कॉन्सेप्ट बोलो। हाँ मेवशी सलीम ओपन रहेगा संडे तक। ट्रेडिशनल और प्रोडक्शन ओरिएंटेड कॉन्सेप्ट। और अभी मैंने एक डेफिनेशन लिखवाई है, क्या लिखवाई थी मार्केटिंग की डेफिनेशन अभी थोड़ी देर पहले, थोड़ी देर पहले। All activities that direct flow of goods and services from producers to consumers, वही डेफिनेशन लिखनी है यहां, सेम सेम, कुछ भी अलग नहीं करना है। ऑल एक्टिविटीज लिख लो भाई, लिखो इसके नीचे, तुमको समझ दिया है। All activities that directs the flow of goods and services from producers to consumers.
ऐश्वर्या, अब स्कूल की बातें मत करो, मैंने स्टार्ट करते पहले बताया था कि बहुत सारे स्कूल में ये टॉपिक कट करा दिए हैं और जबकि सिलेबस में है। मेरे भाई मैं पढ़ा रहा हूं, जो जो सिलेबस में है, बखा-, बश-, पैसे लिए हैं आपसे भाई, सब कुछ चीजें एकदम टू द पॉइंट रहेंगी, कुछ भी छोड़ेंगे नहीं हम, ताकि आगे चल के मुझे गाली ना पड़े। यस वेदांश, बिल्कुल मिलेगी। आगे बढ़ जाऊं, लिखिए फीचर्स। अच्छा, इसके अंदर सिलेबस में क्या था? इसके अंदर पढ़ना था हमको मीनिंग और फीचर्स। मीनिंग बता दिया, सेम है, फीचर्स लिखते हैं, फीचर्स। और फीचर्स मैंने बताया कितने लिखने हैं, चार। कहीं चार नहीं हो पाएंगे तो तीन ही लिखेंगे। पहले लिखो narrow view of marketing. Narrow, पहला फीचर है नैरो, मतलब बहुत डिटेल में, बहुत ब्रॉड एस्पेक्ट में ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट के कॉन्सेप्ट के अंदर मार्केटिंग को कवर नहीं किया गया है। नैरो व्यू ऑफ मार्केटिंग है। पहला लिख लिया। लिखो focus on product rather than satisfaction of customer. Focus on product rather than, focus on product rather than satisfaction of customer. Satisfaction of customer. Focus on product rather than satisfaction of customer. बस दो फीचर हैं इसके अंदर, दो फीचर हैं। सेम हियर दिव्यांश, पढ़ लेते हैं बेटा, केवल दो फीचर। आगे बढ़ते हैं, ट्रेडिशनल डन, अगले पर आते हैं modern concept. Modern concept, modern concept, इसको कंज्यूमर ओरिएंटेड कॉन्सेप्ट बोलते हैं। उसको क्या बोलते थे? प्रोडक्शन ओरिएंटेड कॉन्सेप्ट, ठीक है ना। इसको बोलते हैं कंज्यूमर ओरिएंटेड कॉन्सेप्ट। कंज्यूमर, अच्छा अगर कुछ भी कंज्यूमर ओरिएंटेड होगा तो पहली चीज क्या आ जाएगी? सेटिस्फैक्शन ऑफ कस्टमर, ठीक है। तो फीचर तुमको समझ में आ गया पहला अपने आप। पहला फीचर था नैरो कॉन्सेप्ट, बिकॉज केवल परचेज और सेल की बात हो रही थी।
चलो भाई आगे बढ़ते हैं। एक सेकंड रुको बच्चे। देखो, it is the process of, it is the process of, it is the process of, नहीं पूछेंगे मैं यहाँ, अ, मैं वॉश, पता नहीं मैं प्रोनाउंस नहीं कर पा रहा हूँ, सलीम बोल देता हूँ। It is a process of discovering and translating, discovering and translating, it is a process of discovering and translating, discovering and translating consumer needs, consumer needs into products and services, into products, into products and services. Discovering and translating consumer needs into products and services. And then helping more and more people, and then helping more and more people. इस साल डेफिनेशन पर कम फोकस होगा, याद रखना मेरी बात। डेफिनेशन फीचर्स कम पूछे जाएँगे, क्योंकि डेफिनेशन फीचर्स पूछने का अच्छा तरीका एमसीक्यू है। ठीक है, बात समझ में आ रही है? इस बार मुझे ऐसा लगता है कि ऑलमोस्ट हम लोग पूरा पेपर लीक कर लेंगे एक्सेप्ट एमसीक्यूज, क्योंकि अगर डेफिनेशन फीचर हटा देंगे बच्चा क्या वही है पेपर में, ठीक है ना। तो ऑलमोस्ट पूरा पेपर लीक हो रहा होगा इस साल, ठीक है। देखिए, it's the process of discovering and translating consumer needs into the products and services and thus helping more and more people. Clear है कि नहीं क्लियर? मतलब समझ ही गए होगे, इसका कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लिखते हैं फीचर्स, मीनिंग हो गया। लास्ट टॉपिक पर आते हैं, वो है फीचर्स। माफी चाहता हूं 5 मिनट ऊपर हो चुके हैं हम लोग आज की क्लास में, लेकिन थोड़ा सा लेट शुरू हुए थे। फीचर्स सबसे पहला, क्योंकि कस्टमर कंज्यूमर ओरिएंटेड है तो पहला लिखेंगे कस्टमर ओरिएंटेशन, मतलब जो सामान बनेगा वो कस्टमर की नीड्स और वांट्स को देख, देखते हुए रखते हैं हम लोग, ठीक है। कस्टमर ओरिएंटेशन, कस्टमर ओरिएंटेशन मतलब सेटिस्फैक्शन ऑफ कंज्यूमर पर पूरा पूरा फोकस है। दूसरा मार्केटिंग रिसर्च। मार्केटिंग रिसर्च क्यों मैं यहाँ पे पॉइंट बोल रहा हूँ? बिकॉज आपने क्या किया, पहले डिस्कवर किया कस्टमर को किस तरह की प्रॉब्लम है और उसके हिसाब से कस्टमर की प्रॉब्लम को, नीड को एक प्रोडक्ट के हिसाब से ढाला, इसलिए इसमें रिसर्च लगती है, इसको मार्केटिंग रिसर्च बोलते हैं। इंटीग्रेटेड अप्रोच, इंटीग्रेटेड अप्रोच, अभी इंटीग्रेटेड कहाँ पढ़ा था थोड़ी देर पहले? मार्केटिंग में, और देखो यहाँ लग रहा है इंटीग्रेटेड अप्रोच, क्योंकि कई सारे अकेले एक स्टेप से मार्केटिंग कंप्लीट नहीं होती, कई सारे कई सारे कई सारे कई सारे चीजों को यूज करना होता है, देन मार्केटिंग कंप्लीट होता है। इंटीग्रेटेड अप्रोच। फिर last marketing planning and control, marketing planning and control, तो planning and control, planning and control तो आपको पता होगा अगर आपने मैनेजमेंट पढ़ा है थोड़ा सा भी। प्लानिंग एंड कंट्रोल मतलब किस तरह का प्रोडक्ट बनाना है वो प्लानिंग है, और जैसा सोचा था वैसा प्रोडक्ट बना है वो कंट्रोलिंग है। प्लानिंग एंड कंट्रोल। अब तुम्हें इतना ही टॉपिक पढ़ना है आज की डेट में।